Namaskar doston, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं technology up. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फोनपे ऐप के माध्यम से कैसे loan ले, फोनपे से कैसे loan लेते हैं, यानी कि फोनपे से कैसे loan ले। क्या सच में फोनपे जो ऐप है loan देती है, अगर देती है तो कितना देती है, आपको कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो को पूरे देखेगा, अच्छी तरह से समझिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए और इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो आगे भी पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और हमने Telegram पर भी चैनल बना लिया है, Telegram चैनल को ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। जो भी नया ऑफर आता है मैं Telegram पर सबसे पहले प्रोवाइड कर देता हूं। आप चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कंप्लीट जानकारी मैं आपको दे देता हूं। जो बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा फोनपे ऐप के बारे में, शायद आपने कोई दूसरी वीडियो में देखी होगी, सुनी होगी। तो देखो, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो फोनपे ऐप मेरे मोबाइल में इंस्टॉल है। मैं इसको ओपन कर लेता हूं। अब यहां पर आप आएंगे ना तो आपको loan का कोई भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ आएंगे तो यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा loan रीपेमेंट का। अब इसका मतलब क्या है, मैं देखो मैं यहां पर मैं इसके बारे में भी आपको क्लियर कर देता हूं। loan रीपेमेंट यानी कि आपने पहले किसी ऐप से, किसी प्लेटफॉर्म से loan ले रखा है तो उसका रीपेमेंट कर रहे हो, वापस जो ईएमआई बनती है वो पेमेंट आप कर रहे हो। तो यहाँ पर आपको काफी सारे जो loan की एनबीएफसी रहती है या फिर जो बैंक से रहते हैं उनका यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो काफी सारे लोग बोलते हैं कि भाई यहाँ से आप ले सकते हो, तो यहाँ से ओनली आप रीपेमेंट आप कर सकते हो, क्लियर। बाकी अगर कोई यहाँ पर इनका ऑफर चलता रहता है तो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कोई भी ऑफर नहीं आ रहा, कोई भी कि loan Phonepe loan provide करिए, देख सकते हो कोई भी ऑफर यहाँ पर नहीं आ रहा। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे loan ले सकते हो। तो थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे ना तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्पॉन्सर्ड लिंक, और यहाँ पर आपको जो है ऐप मिलेगी बड़ी loan और मनी व्यू, यानी कि आप इन ऐप के माध्यम से आप loan ले सकते हो। अब ये देखिए, ये जो है ना स्पॉन्सर्ड लिंक, यानी कि देखो मैं एक चीज अब यहाँ पर क्लियर कर देता हूं। यहाँ पर दो ऐप का नाम आ रहा है, दो प्लेटफॉर्म का नाम आ रहा है, बड़ी loan और मनी व्यू। तो एक बात यहाँ पर क्लियर कर देता हूं कि कभी भी फोन पे loan नहीं देता। loan की पार्ट सॉरी फोन पे की पार्टनरशिप रहती है जो एनबीएफसी रहती है या फिर जो बैंक से रहते हैं उनके साथ। तो loan एक तरह से सॉरी फोन पे एक तरह से बिचौलिए का काम करता है, आपको loan दिलवाता है। फोन पे के पास जो है यूजर बेस है, फोन पे के करोड़ों में यूजर्स हैं जो फोन पे को यूज करते हैं। तो इसी वजह से जो पार्टनरशिप करती हैं, जो दूसरी जो एनबीएफसी रहती है, बैंक्स रहते हैं, कंपनियां रहती है जो loan प्रोवाइड करती है, वो इनके साथ या फिर फोन पे उनके साथ पार्टनरशिप करते हैं कि हमारे पास इतना यूजर बेस है। तो फोन पे कभी भी loan प्रोवाइड नहीं करती। loan प्रोवाइड करती है जो एनबीएफसी रहती है या फिर जो बैंक्स रहते हैं वो loan प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर बड़ी loan और मनी व्यू दो ऐप दिख रही है, तो इन दो ऐप के माध्यम से आपको loan मिलेगा। तो इनकी फोनपे के साथ फोनपे के साथ जो है पार्टनरशिप है। अब जैसे कि मैं मनी व्यू पर मैं प्रेस करता हूँ तो मनी व्यू पर जैसे मैं प्रेस करूंगा ना तो ये क्या करेगी, रीडायरेक्ट कर देगी। यानी कि गूगल प्ले स्टोर पर हम आ गए हैं। अब यहाँ पर हमें जो है मनी व्यू जो ऐप है वो इंस्टॉल करनी है और जो प्रोसेस फॉलो करना रहेगा वो हमें जो भी केवाईसी करनी रहती है वो रहेगा। यानी कि loan कहाँ से मिल रहा है, मनी व्यू के थ्रू loan मिल रहा है, ना कि फोन पे हमें loan प्रोवाइड कर रहा है। मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ, बैक किया, अब यहाँ पर मैं जो है बड़ी loan सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो ये भी क्या करेगा, रीडायरेक्ट कर देगा प्ले स्टोर पर। आपको बड़ी loan जो ऐप है इसको इंस्टॉल करनी पड़ेगी। देखो यहाँ पर आ गया, बड़ी loan की वेबसाइट पर आ गए, तो यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर मेंशन करना है, loan अमाउंट करना है, पर्सनल ईमेल आईडी मेंशन करके नेक्स्ट कर देना है। तो loan किसके थ्रू मिलेगा, बड़ी loan के थ्रू। बट आप जा किसके थ्रू रहे हो, फोन पे के थ्रू जा रहे हो, तो फोन पे का इनका कुछ परसेंट जो इनका पार्टनरशिप रहती है तो कुछ परसेंट कमीशन होगा, कुछ परसेंट ये जो लेते होंगे चार्ज लेते होंगे, तो वो मेरे को नहीं पता इतना। बाकी ना तो कभी फोन पे loan प्रोवाइड करती है एक चीज, ना कभी पेटीएम loan प्रोवाइड करती है, ना कभी गूगल पे loan प्रोवाइड करती है। गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, फोन पे हो गया, ये कभी भी loan प्रोवाइड नहीं करती। इनकी पार्टनरशिप रहती है, जो भी बैंक्स रहते हैं, जो भी एनबीएफसी रहती है, उनके साथ वो loan प्रोवाइड करती है। बस ये आप समझ लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से जाएंगे ना, अब मैं गूगल प्ले स्टोर भी आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैंने मनी व्यू सर्च किया, मनी व्यू, तो यहाँ से भी आप मनी व्यू ऐप को डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पर देखिए 4.7 की रेटिंग है और यहाँ पर आप नीचे की इस साइड आएंगे तो इसके डाउनलोड है, तो फ़ोन पे भी आपको यहीं पर भेज रहा है, तो आप डायरेक्ट मनी व्यू ऐप को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर जो बड़ी ऐप थी बी यू डी बड़ी loan, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए बड़ी loan भी आ गई है, तो इसको यहाँ से इंस्टॉल करके आप जो डायरेक्ट यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो ये बातें मेरे को आपको बतानी थी। काफ़ी सारे जो लोग रहते हैं ना, उनके मन में भ्रम रहता है कि फ़ोन पे loan प्रोवाइड करती है, पेटीएम loan प्रोवाइड करती है, गूगल पे loan प्रोवाइड करती है। भाई ये लोग loan प्रोवाइड नहीं करते, इनकी पार्टनरशिप रहती है। अब एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ, गूगल पे के बारे में आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर मैंने गूगल पे ओपन किया, यहाँ पर जो भी पिन नंबर है वो मैं मेंशन कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर मैंने जो गूगल पे पर लॉगिन कर लिया है, गूगल पे ऐप यहाँ पर आ गई है। अब नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आ गए, यहाँ पर आपको जो है गूगल पे पर नीचे की तरफ आएंगे तो लोन्स का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर लोन्स के ऑप्शन पर मैं जैसे ही प्रेस करूंगा ना, तो यहाँ पर आप देखोगे कि गूगल पे यहाँ पर साफ साफ बता रहा है कि गूगल पे loan प्रोवाइड नहीं कर रहा। यहाँ पर देखो स्पॉन्सर्ड, यहाँ पर आप देखोगे स्पॉन्सर्ड आ रहा है, और loan कौन प्रोवाइड कर रहा है, डीएमआई फाइनेंस, यानी कि डीएमआई फाइनेंस की पार्टनरशिप है गूगल पे के साथ। तो गूगल पे आपको loan प्रोवाइड नहीं कर रहा, loan प्रोवाइड कर रहा है डीएमआई डीएमआई फाइनेंस। और जब आप loan ले लेंगे, आपको loan मिल जाएगा, तो ईएमआई कहाँ पर जाएगी, डीएमआई फाइनेंस को ही आपको पे करनी पड़ेगी। और अगर फ़ोन पे पर जो बड़ी loan आ रहा था, मनी व्यू आ रहा था, तो उनको आपको ईएमआई प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर वापस आ गए हैं फ़ोन पे पर, और यहाँ पर देखिए मैं आपको दो तीन बातें और क्लियर कर देता हूँ, बड़ी loan या फिर मनी व्यू। अब मनी व्यू पर मैं, मनी व्यू जो ऐप है ना, इसको मैं, इस पर मैं प्रेस करता हूँ। इस पर जैसे मैंने मैंने प्रेस किया, गूगल प्ले स्टोर पर आ गए, यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर इस ऐप के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए बता रखा है मनी व्यू ऐप के माध्यम से पाँच हज़ार रुपये से लेकर आप दस लाख रुपए तक का loan ले सकते हो, तीन महीने से लेकर पाँच साल के लिए। दस परसेंट से लेकर थर्टी नाइन परसेंट का एनुअल इंटरेस्ट रेट ये चार्ज करते हैं। प्रोसेसिंग फीस दो परसेंट से लेकर आठ परसेंट की। आप दो परसेंट से लेकर आठ परसेंट जो प्रोसेसिंग फीस ये चार्ज करेंगे, यानी कि एक लाख रुपए का loan आपको अप्रूव होता है तो उसमें तीन या चार परसेंट यानी कि दो परसेंट लिया तो दो हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे, तीन परसेंट हुआ प्रोसेसिंग फीस तो तीन वो हो गया, तीन हज़ार माइनस हो गए, और अठारह परसेंट ये जीएसटी चार्ज करते हैं तो प्रोसेसिंग फीस हो गया, और जो जीएसटी ये चार्ज रहते हैं इनका वो काट के ही आपके बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट होता है। बट आपको इंटरेस्ट कितने पर पे करना पड़ेगा, जो आपकी loan अमाउंट अप्रूव हुई है उस पर। तो यहाँ से आपको इनके बारे में पता चल जाएगा कि ये कितना इंटरेस्ट चार्ज करते हैं और कितना जो है प्रोसेसिंग इनकी फीस रहती है। और यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो ये देखिए इनके लेंडिंग पार्टनर है, ये जो मनी व्यू है ना, ये भी loan नहीं प्रोवाइड करेगी। ये जो इनके लेंडिंग पार्टनर है, जो ये एनबीएफसी है, इनमें से कोई जो है आपको loan प्रोवाइड करेगा। और यहाँ पर बता भी रखा है रिस्पॉन्सिबल लेंडिंग कि मनी व्यू हैज पार्टनर, देखो साफ साफ पता रखा है Money View है, Money View has partner with RBI authorised and regulated NBFC financial institution रहती है, उनके साथ इनकी पार्टनरशिप रहती है, तो ये इनके लेंडिंग पार्टनर है, इनमें से कोई जो है loan प्रोवाइड करेगा। तो फोन पे हो गया, गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, कभी भी loan प्रोवाइड नहीं करते। loan प्रोवाइड करते हैं ओनली जो एनबीएफसी रहती हैं, जो बैंक्स रहती हैं वो। तो आज की वीडियो में यही जानकारी आप सभी के साथ क्लियर करनी थी। आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। इसके बावजूद भी मन में कोई डाउट रह गया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, पूरी पूरी कोशिश रहेगी आपको जो भी कमेंट रहे उसका आंसर देने की। आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हाँ, हमने Telegram पर चैनल बना लिया है, अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। Telegram चैनल पर आपको जो भी नए ऑफर आते हैं, जो भी नई अर्निंग ऐप भी रहती है, उनके बारे में मैं जानकारी प्रोवाइड करता हूं। तो Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आज्ञा दीजिएगा, मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ।